आज की इस health वीडियो में हम बात करेंगे बार बार मुंह सूखने की समस्या के बारे में। कई लोगों को अक्सर देखा गया है कि बार बार उनका मुंह सूखने लगता है और अक्सर गर्मी के मौसम में ये ज़्यादा होता है। हमारा मुंह तभी सूखता है जब हमारे मुंह में लार नहीं बनती। मुंह में लार ना बनने से हमारा मुंह ज़्यादा सूखता है। तो आज की इस वीडियो में मैं आपको कुछ ऐसी टिप्स बताऊंगी जिससे आपकी मुंह सूखने की समस्या दूर हो जाएगी। तो आइए देखते हैं हमारी इस वीडियो को। टिप नंबर वन, पर्याप्त मात्रा में पानी पीना। जो लोग अच्छी क्वांटिटी में पानी पीते हैं उनके मुंह सूखने की समस्या दूर हो जाती है, क्योंकि जितना ज़्यादा आप पानी पिएंगे उतनी ज़्यादा ही आपके मुंह में लार बनती रहेगी। और ध्यान रहे कि आप पानी की जगह ताज़े फलों का रस भी पी सकते हैं। इसको पीने से आपके शरीर में पानी की क्वांटिटी बनी रहती है। टिप नंबर टू, सौंफ। सौंफ के अंदर फ्लेवोनाइड्स होता है जो आपके मुंह में लार बनने में काफ़ी मदद करता है। तो आपको सौंफ को लेकर अच्छे से चबाना है, इससे आपका मुंह भी नहीं सूखेगा और आपके मुंह से बदबू भी नहीं आएगी। टिप नंबर थ्री, नींबू पानी। एक ग्लास पानी के अंदर आपको आधा नींबू निचोड़ना है और इस पानी के अंदर आप चाहे तो आधा चम्मच शहद को भी मिला सकते हैं और पूरा दिन इस पानी को पीते रहे। इससे आपके मुंह में लार बनती रहेगी और आपका मुंह सूखेगा भी नहीं। Tip number four, aloe vera. Aloe vera gel का जूस पीने से भी आपके मुंह में लार बनी रहती है और आपका मुंह जल्दी सूखता भी नहीं है। तो जिन लोगों को डिहाईड्रेशन की प्रॉब्लम रहती है उनको सुबह उठकर एक कप एलोवेरा जूस ज़रूर पीना चाहिए। टिप नंबर फाइव, लाल मिर्च। आपको अपनी खाने वाली सब्जी में या फिर सैलेड के ऊपर लाल मिर्च को बुरा कर खाना चाहिए। लाल मिर्च के अंदर ऐसे इंग्रेडिएंट्स होते हैं जो आपके मुंह में लार को जल्दी बनाते हैं और इससे आपका मुंह भी नहीं सूखता। टिप नंबर सिक्स, नमक के पानी से गरारे करना। आपको रोज़ सुबह उठकर दो या तीन बार नमक वाले पानी से गरारे करने चाहिए। तो हल्के गुनगुने पानी के अंदर आपको एक चम्मच नमक डालना है और इससे आप गरारे करें। इसको करने से आपके मुंह में लार जल्दी बनती है और मुंह भी नहीं सूखेगा। तो आज की इस health वीडियो में हमने जाना कि मुंह सूखने की समस्या को कैसे दूर कर सकते हैं। अगर आपका मुंह भी बार-बार सूख जाता है और आपके शरीर में लार की कमी है तो आपको इन टिप्स को ज़रूर ट्राई करना चाहिए। ऐसी ही और health वीडियोस देखने के लिए सब्सक्राइब करें। Till then, eat healthy and stay fit. Thank you.